इस नए संसद भवन में जो पहला सत्र हुआ था उसके आखिर में इस संसद ने एक बहुती गर्मा पुर्ण फैसला लिया था और वो फैसला था नारी शक्ति बंदन अधिनियम और उसके बाद 26 जनवरी को भी हमने देखा किस प्रकार से देश ने कर्तव्य पत पर नारी शक्ति के सामर्थ को नारी शक्ति के सावरिय को और आज बजेट सत्र का आरम हो रहा है तब राष्पति गरवपुदी मुर्वूजी का माऱदर्शन और कल निर्मला सितारमेंजी के द्वारा इंट्रिम बजेट एक प्रकार से यह नारी शक्ति के साक्षात्कार का परवा है साथियों मैं आशा करता हूँ कि गत दस वर्ष में जिसको जो रास्ता सुजा उस प्रकार से संसद में सबने अपना अपना कारिय किया लेकिन मैं इतना जरूर कहूंगा कि जिनको आदतन हुर्देंकरजे का स्वभाव बन गया है जो आदतन लोकतांत्रिक मुल्यों का चीर हरान करते हैं ऐसे सभी मानिय सांसद आज जब आखरी सत्र में मिल रहें तब जरूर्द आत्मनिरिक्षण करेंगे कि दस साल में उन्होंने क्यों किया अपने संसदी ख्षेत्र में भी सो लोगों को पूछ ले किसी को याद नहीं होगा किसी को नाम भी पता नहीं होगा जिनोंने इतना हुर्दंग हो अल्ला किया होगा लेकिन विरोद का स्वर्थ तीखा क्यों नहीं हो आलोचना तीखी से तीखी क्यों नहीं हो लेकिन जिसने सदन में उत्तम विचारों से सदन को राभानमित किया होगा उनको बहुत बड़ा वर्ग आज भी याद करता होगा आने वाले दीनों में भी जब सदन की चर्चाएं कोई देखेगा तो उनका एक एक शब्द इतिहास की तवारीख बन करके उजागर होगा और इसलिए जिनोंने भले विरोप्ता किया होगा लेकिन बुद्धी प्रतिभागा दर्शन कराय होगा देश के सामान ने मानवी के हितों का कंसन दिखाया होगा हमारे खुलाब तीके से तीकी प्रतिग्या की होगी उसके बावजुद भी मैं आवश्य मानता हूँ कि देश का एक बहुत बड़ा वर्क लोकतंत्र पेमी सभी लोग इस व्यहवार की सराना करते होंगे लेकिन जिन्होंने सिर्फ और सिर्फ नकारात मक्ता हुर्दंग शरावट प्रूने वहवार ये जो किया होगा उनको शायदी को याद करें लेकिन अब यह बजेट सत्रह आउसर है पस्चाताप का भी आउसर है कुछ अच्छे फुट्पिन छोड़ने का भी अउसर है तो मैं असी सभी मान्य साउसदों से आगर करूंगा कि आप इस अउसर को जाने मत दीजिए उत्तम से उत्तम परफॉर्म कीजिए देश हीत में उत्तम से उत्तम अपने विचारों का लाप सदन को दें और देश को भी उत्साव और मंग से भर दें मुझे भी स्वास है आप तो जानते ही हैं कि जब चुनाव का समय निकट होता है तब आम तोर पर पूर्ण बजट नहीं रखा जाता है हम भी उसी परंपरा का निर्भा करते हुए पूर्ण बजट नई सरकार बनने के बाद आपको समक्स लेकर के आएंगे इस बार एक दिशान निर्वेशक बाते लेकर के देश की वित्न मंत्री निर्भाला जी हम सब के सामें कल अपना बजट पेश करने वाली है साथियों मुझे विश्वास है कि देश नित्य प्रगति की नई ने उचाईयों को पार करता हुआ आगे बढ़ रहा है सर्वस परसी विकास हो रहा है सर्वांगिन विकास हो रहा है सर्वस समावेशक विकास हो रहा है यह यात्रा जनता जनादन के आशिरवात से दिरंपर बनी रहेगी इसी विश्वास के साथ फिर आप सभी को मेरा राम राम